Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपको एक इंडियन ग्रेट साइंटिस्ट के हिस्ट्री के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपने जगदीश चंद्र बोस का नाम ज़रूर सुना होगा। तो चलिए उनके लाइफ के बारे में हम जानते हैं। डॉक्टर जगदीश चंद्र बोस का जन्म 30 नवंबर 1858 को ब्रिटिश भारत के बंगाल प्रांत में हुआ था। ये भारत के प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे जिन्हें भौतिकी, जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान तथा पुरातत्व का अभूतपूर्व ज्ञान था। ये पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने रेडियो और सूक्ष्म तरंगों की प्रकाशिकी पर कार्य किया। वनस्पति विज्ञान में इन्होंने कई महत्वपूर्ण खोजें की। साथ ही ये भारत के पहले वैज्ञानिक शोधकर्ता थे। ये पहले भारतीय वैज्ञानिक थे जिन्हें एक अमेरिकन पेटेंट प्राप्त हुआ। इन्हें रेडियो विज्ञान का पिता माना जाता है। ये विज्ञान कथाएँ भी लिखते थे और इन्हें बंगाली विज्ञान कथा साहित्य का पिता भी माना जाता है। इन्होंने सेंट जेवियर महाविद्यालय कोलकाता से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। ये पुनः लंदन विश्वविद्यालय में चिकित्सा की शिक्षा लेने गए, लेकिन स्वास्थ्य की समस्याओं के चलते इन्हें यह शिक्षा बीच में ही छोड़कर भारत वापस आना पड़ा। इन्होंने पुनः प्रेसिडेंसी महाविद्यालय में भौतिकी के प्राध्यापक का पद संभाला और जातिगत भेदभाव का सामना करते हुए भी बहुत से महत्वपूर्ण वैज्ञानिक प्रयोग किए। इन्होंने बेतार के संकेत भेजने में असाधारण प्रगति की और सबसे पहले रेडियो संदेशों को पकड़ने के लिए अर्धचालकों का प्रयोग करना शुरू किया। लेकिन अपनी खोजों से व्यावसायिक लाभ उठाने के बजाय इन्होंने इन्हें सार्वजनिक रूप से प्रकाशित कर दिया, जिससे अन्य शोधकर्ता इन पर आगे काम कर सके। इसके बाद इन्होंने वनस्पति विज्ञान एवं जीव विज्ञान में अनेक अनुसंधान किए। इन्होंने एक यंत्र क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार किया और इसके विभिन्न उत्तेजकों के प्रति पौधों की प्रतिक्रिया का अध्ययन किया। और इनकी मृत्यु 23 नवंबर 1937 को इस प्रसिद्ध वैज्ञानिक का निधन हो गया, जिससे इस वैज्ञानिक जीवन लीला का अंत हो गया। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल।